Hello everyone, how are you all. अगर आप भी YouTube पर वीडियो बना रहे हो या बनाना चाहते हो तो मैं आपको आज वो कुछ ऐसे तरीके बताऊंगा जिस तरीके से आप वीडियो बना सकते हैं। यूजुअली हम जब स्टार्ट करते हैं तो हमारे माइंड में एक ही डिलेमा होता है कि वीडियो कैसे बनाएं, क्या हम बैठकर वीडियो बनाएं या फिर ग्रीन क्रोमा पर वीडियो बनाएं या फिर हम बनाएं बिना फेस दिखाए वीडियो। तो मैं आज आपको इस वीडियो के माध्यम से बहुत क्रिस्प एंड क्लियर तरीके से बताऊंगा कि एज अ एजुकेटर या फिर एज अ यूट्यूबर आप कितने तरीके के वीडियो बना सकते हो और किन वीडियो में आपको किन किन चीजों की जरूरत होगी। इसी के साथ साथ इन पर डिटेल वीडियो मैं आपको लिंक में दे दूंगा जिसमें आपको ये क्लियर हो जाएगा कि अगर आपको एक्स टाइप का वीडियो बनाना है तो उसकी डिटेलिंग कैसे होगी, वो आपको डिटेल वीडियो में मिल जाएगा। क्योंकि पिछले दो सालों में मैंने हर वो तरीके के वीडियो आपके सामने लाने की कोशिश करी है और आपको बताया है from scratch to advance level कि आप कैसे अपना स्टूडियो स्टैब्लिश कर सकते हैं। तो चलिए ज़्यादा समय नहीं लेते और सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ सबसे बेसिक तरीका कि आप सिंपली अपने मोबाइल की मदद से नॉर्मल बैकग्राउंड, अपने घर के किसी बैकग्राउंड में प्लेन वॉल के सामने खड़े होकर आराम से वीडियो बना सकते हो। तो इसके लिए क्या करना होगा आपको, तो इसलिए सिंपल आपको एक माइक की जरूरत पड़ेगी और एक मोबाइल फोन की जरूरत पड़ेगी। तो इस टाइप के वीडियो के लिए मैं आपको एक लिंक दे देता हूं डिस्क्रिप्शन में, तो ये देख लेंगे, आपको मिल जाएगा कि सिंपल सीटिंग वीडियो कैसे बनाया जाता है, चाहे वो सीटिंग वीडियो हो या फिर खड़े होकर बनाया जाता है। इसमें कुछ लाइटिंग का ध्यान रखना होता है, आपको दो लाइटिंग दोनों तरफ से देनी होती है, एक तरफ से थोड़ी डिम लाइट देंगे और एक तरफ से थोड़ी हार्श लाइट देंगे तो आपका आउटपुट बहुत अच्छा आएगा। ये था हमारा पहले तरीके का वीडियो। थोड़ा एडवांस लेवल पे जाते हैं, क्योंकि अगर आप एक टीचर है और आपको लगता है कि अब मुझे ऐसा वीडियो बनाना है जहां पर मेरा व्हाइट बोर्ड भी इन्वॉल्व होगा, तो ये वीडियो होता है टीचिंग विथ व्हाइट बोर्ड। तो व्हाइट बोर्ड में आपको क्या करना होता है, तो सिंपल से आपको एक बड़ा सा व्हाइट बोर्ड लगाना होता है और आपको एक मोबाइल फोन की जरूरत पड़ती है। सामने मोबाइल फोन या कैमरा भी हो सकता है। लाइटिंग का सेटअप थोड़ा सा अलग होता है। डिस्क्रिप्शन में मैंने इस वीडियो को जो आपको बीच में अभी विजुअल दिखाई दे रहे हैं, ये एक्चुअल में मैंने इस पर डिटेल वीडियो क्रिएट करके रखा हुआ है। तो व्हाइट बोर्ड पे आपको कैसे पढ़ाना है, आपको इस वीडियो की लिंक आपको मिल जाएगी। चलिए तीसरे तरीके पे जाते हैं जो कि बहुत फेमस तरीका है। अनअकैडमी, बायजूस, बड़े-बड़े कोचिंग इंस्टीट्यूट इस तरीके को आजमाते हैं और यूज करते हैं। वो क्या तरीका है, तो वो है ये तरीका। देखिए यहां पर आप देख रहे हो कि मैं कैसे साइड में बैठा हूं और पीछे मेरे पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन चल रहा है। ये पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन कोई भी स्क्रीन हो सकती है, चाहे आप प्रोग्रामिंग सिखा सकते हो, कुछ भी इस पे कर सकते हो। तो इसके लिए आपको क्या जरूरत पड़ती है, इसके लिए आपको बेसिकली एक वेबकैम की जरूरत पड़ती है, या फिर वेबकैम को आप मोबाइल से यूज कर सकते हो, मतलब मोबाइल को ही वेबकैम बना के यूज कर सकते हो। आपको एक सिस्टम की जरूरत पड़ती है, इसमें आप पावर पॉइंट और जो भी software C, C plus plus, Java programming से लेके हर एक चीज, किसी सॉफ्टवेयर को एक्सप्लेन करना है वो भी आप यहां से कर सकते हो। तो यहां पर बेसिकली आपको वेबकैम, लैपटॉप और इसके साथ साथ माइक और थोड़ी सी लाइटिंग की जरूरत पड़ती है। ये वीडियो आप देखिएगा, ये सात लाख से ज्यादा इस वीडियो पर व्यूज है। इसका मतलब डेफिनेटली टीचर कम्युनिटी के लिए ये वीडियो बहुत ही ज्यादा यूजफुल है, तो आप इस वीडियो को जरूर देखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, एक बहुत ही वेल नोन तरीका आ चुका है मार्केट में, जो कि है डिजिटल बोर्ड के साथ में ऑनलाइन पढ़ाने का तरीका। तो सही डिजिटल बोर्ड का चयन करना इंपॉर्टेंट है। यहां पर एक चीज मैं आपको बता दूं, जब भी हम डिजिटल बोर्ड को इन्वॉल्व करते हैं तो हमारी लाइटिंग क्वालिटी, हमारे सिस्टम की क्वालिटी, हमारे कैमरा की क्वालिटी बहुत अच्छी होनी चाहिए। डिजिटल बोर्ड पे आप कैमरे के साथ पढ़ाना फिजिबिलिटी नहीं आती, तो ये काफी कॉस्टली तरीका है। अगर आपका बजट अच्छा है तो डेफिनेटली आप अपना स्टूडियो सेटअप डिजिटल बोर्ड के साथ करिए, बहुत सारे टीचर्स करते हैं। मगर आपका बजट नहीं है तो इस तरीके पे मैं आपको रिकमेंड अभी नहीं करूंगा, एज इनिशियल आपको नहीं जाना चाहिए, थोड़े समय के बाद जाइएगा। देखिए ये सारे तरीके मैं अपने पिछले दो सालों के एक्सपीरियंस पे नहीं, पिछले दस सालों के एक्सपीरियंस से बता रहा हूं, क्योंकि ऑनलाइन टीचिंग एजुकेशन सिस्टम को मैं बहुत टाइम से इन डेप्थ नॉलेज और अंडरस्टैंड कर रहा हूं, जिसकी मदद से मुझे ये समझ में आ गया कि किस टीचर के लिए क्या बजट पर क्या बेस्ट हो सकता है। तो अगर आप चाहते हो कि आपका ड्रीम स्टूडियो मैं सेटअप करूं तो डेफिनेटली मैं भी उसके लिए तैयार हूं। स्क्रीन पे जो आप एक कंसल्टेंसी नंबर देख रहे हैं, आप हमसे डायरेक्टली कम्युनिकेट कर सकते हैं। हमारी टीम आपको सही हार्डवेयर से लेके हर एक चीज प्रोवाइड करने की कोशिश करेगी। तो अब चलते हैं नेक्स्ट टाइप के वीडियो के लिए। दूसरा टाइप का वीडियो आप जो मेरे यहां पर देख रहे हो, पीछे ग्रीन स्क्रीन लगी हुई है, सामने मैं हूं और बैकग्राउंड चेंज होते जा रहा है। इस टाइप के वीडियो में आपको बेसिकली ग्रीन कपड़े की जरूरत पड़ती है, लाइटिंग सेटअप थोड़ा ठीक ठाक होना चाहिए, कैमरा थोड़ा अच्छा होना चाहिए। इसके साथ में आपको एक चीज की रिक्वायरमेंट होती है जो कि होती है एडवांस एडिटिंग स्किल्स की, क्योंकि अगर आपके पास में अच्छी स्किल नहीं है एडिटिंग की तो इस टाइप का वीडियो आपको नहीं बनाना चाहिए। बट फिर भी अगर आपको लगता है कि बेसिक वीडियो एडिटिंग, मैंने वीडियो एडिटिंग का एक पूरा कोर्स आपको बना के दिया हुआ है, उससे आप इस तरीके का क्रोमा का वीडियो जो आप मेरा देख रहे हो वैसा वीडियो आप क्रिएट कर सकते हो। तो ये बहुत वेल नोन तरीका है कि क्रोमा के साथ में एलिमेंट्स चलाइए, टेक्स्ट चलाइए और अपने वीडियो को और भी इंटरेस्टिंग बनाइए। तो अगर आपको लगता है कि आप एडिटिंग पे टाइम स्पेंड कर सकते हो तो डेफिनेटली आप इसको यूज कर सकते हो। मुझे लगता है कि एज अ टीचर इस, इस टाइप की वीडियो की बहुत ज़्यादा नीड नहीं होती। इंट्रोडक्शन में छोटा सा, एंड में छोटा सा, जैसे कई वीडियो में मैं अक्सर करता हूं, तो आप ऐसा बनाकर इसको भी कर सकते हैं। तो यहां पर आपको बहुत अच्छे से ध्यान देना है, इस टाइप के सेटअप पे जाने के लिए आपको एडिटिंग का बहुत ज़्यादा नॉलेज होना चाहिए। अब चलते हैं थोड़े और आसान तरीके की कि देखिए जब मैं इस तरीके से सूट बूट में खड़ा हूं तो मुझे अपना फेस दिखाना है, बट अगर मैं चाहूँ कि नॉर्मल नॉर्मल कपड़ों के अंदर मैं अगर अपना शूट करना चाहूँ तो मुझे ऐसा वीडियो बनाना चाहिए जिसमें मेरा फेस नहीं दिखे। तो ऐसे फेसलेस वीडियो बनाने के लिए आपके पास में बहुत सारे ऑप्शन है। तो पहला ऑप्शन जो आपके पास में है वो ऑप्शन है कि आप सिंपली अपने मोबाइल फोन से एक स्टैंड कनेक्ट कर कर वॉइस ओवर के साथ में नीचे पेपर पर लिखते हुए, चिट्ठियों से लिखते हुए, मैंने डिटेल में इस टाइप का वीडियो भी दिया हुआ है बिना फेस दिखाए वीडियो बनाने का, वो आप बहुत अच्छे से कर सकते हो। तो यहाँ पर क्या होगा, कैमरा आपके मोबाइल के यहाँ पर रखा होगा, मोबाइल ऊपर रखा होगा और नीचे पेपर से आप लिख रहे होंगे और कैमरा उसको कैप्चर कर रहा होगा, वॉइस वहीं से उसके अंदर जा रही होगी, राइट। दूसरा फेसलेस वीडियो बनाने का तरीका एक ये भी है जो मेटामोजी एप्लीकेशन की मदद से मैंने बनाया था। ये वीडियो काफी वायरल हुआ, काफी अच्छा चला, टीचर्स को काफी पसंद आया। उसमें क्या करना होता है, आपका मोबाइल फोन ही आपका व्हाइट बोर्ड बन जाता है। एक स्टाइलस आपको तीन सौ रुपए का मार्केट में मिल जाता है, आप यहीं पे लिख लिख के पढ़ा सकते हो। जो रिकॉर्डिंग करते हैं उसी की मदद से आप बहुत अच्छे से वीडियो बना सकते हो। तो आपके पास में मोबाइल है, और मोबाइल के साथ थोड़ी सी स्किल्स है तो डेफिनेटली आप इसे भी अचीव कर सकते हो। तो फेसलेस टाइप के दो वीडियो हो गए। पोस्ट को भी विदाउट फेस दिखाने वाला वीडियो आपने बहुत देखा होगा, जिसको हम बोलते हैं हैंड रिटन के हिसाब से बनता है पूरा। तो ये वीडियो बड़ा इंटरेस्टिंग होता है, कई बड़े चैनल ने इस टाइप के videos को बनाया, लाखों व्यूज पाए, पर इसमें बहुत ज़्यादा मेहनत लगती है। तो अगर आप व्हाइट बोर्ड एनिमेशन हैंड के साथ में करना चाहते हैं, जो आप वीडियो अभी स्क्रीन पर देख रहे हैं, तो इसके लिए भी मैंने एक वीडियो डिस्क्रिप्शन में दे दिया है आपको, आप देख सकते हैं। इसके बाद में बहुत अच्छा जो एफर्ट वाइज होता है, आ, मुझे लगता है कि काफ़ी अच्छा है, आ, वो हम बात कर सकते हैं ग्लास बोर्ड। ग्लास बोर्ड की मदद से आप एक बहुत अच्छा वीडियो क्रिएट कर सकते हो। स्क्रीन पे आप देख ही रहोगे ग्लास बोर्ड का कैसा सेटअप होता है। तो ग्लास बोर्ड सेटअप की खासियत ये होती है कि इसमें आपको अलग से एक पेन खरीदना पड़ता है, सेटअप खुद से मैनुअली बनाना पड़ता है, क्योंकि इसका कोई ऐसा मार्केट में यूजुअली अवेलेबल आइटम नहीं होता। पर ग्लास बोर्ड का बहुत बड़ा ड्रॉबैक ये है कि इसको आप सिंपली व्हाइट बोर्ड की तरह यूज करते हो, बट ये होता है कि यहाँ पर सामने देख के ईजिली आप पढ़ा सकते हो। तो इस, ये सेटअप मैं कभी रिकमेंड नहीं करता हूँ, क्योंकि ये बड़ा कॉम्प्लिकेटेड सेटअप है, बहुत सारी सेटिंग्स इन्वॉल्व होती है। तो मैं ये कहता हूँ कि यार ओबीएस की मदद से पावर पॉइंट से बेसिक पढ़ा लो, पढ़ाने हमको तो पढ़ाने के लिए ये भी एक इंटरेक्टिव बेस्ट तरीका होता है, ठीक है। तो अब ग्लास बोर्ड के तरीके को मैं आपको रिकमेंड नहीं करूंगा, मगर आपको फिर भी चाहिए तो मैंने डिस्क्रिप्शन में मेरा वीडियो नहीं है, किसी और का वीडियो है, उन्होंने बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया हुआ है, आप उनका वीडियो देखिए और वहां से आपको पूरा आइडिया मिल जाएगा कि कैसे ग्लास बोर्ड सेटअप होता है। तो दोस्तों देखो, ये तो था एक बेसिक ओवरव्यू जिसमें आप अलग-अलग तरीके के स्टूडियोज पे कैसे पढ़ाया जाता है, कैसा सेटअप होना चाहिए, इस पे मैंने आपको एक बहुत डिटेलिंग में videos बनाए हुए हैं। तो अगर आप इनमें से कोई भी एक तरीका चूज करते हैं तो डिस्क्रिप्शन में जाइएगा, उस लिंक को देख लीजिएगा। ये मेरा प्रॉमिस है, आपको किसी और अलग जगह पर जाकर सर्च करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। अगर आपको लगता है ये वीडियो यूजफुल है तो मुझे कमेंट कर कर जरूर बताइएगा। कमेंट में अगर आपका कोई डाउट या और कोई ऐसा सजेशन जो बेस्ट तरीके का वीडियो होता है। अब देखिए, मैंने आपको जितने तरीके बताए हैं उन्हीं तरीकों से डिफरेंट दूसरे तरीके से बन के आते हैं। जैसे मैंने पावर पॉइंट वाला वीडियो बताया है, उस पावर पॉइंट में क्या हो रहा है कि एक स्क्रीन लगी हुई है, साइड में आप हो, बट यही तरीका मैंने आपको एक और तरीके से बताया है कि जिसमें आप हाफ स्क्रीन में हो तो वो वीडियो आपको वो भी दिख जाएगा। तो ये तरीके डिफरेंट डिफरेंट हो सकते हैं कि एक तरीके के चार तरीके निकाले जा सकते हैं। आपको बता दूं कि ऐसा और कोई तरीका नहीं है इसके अलावा। जैसे एक और एक एग्जांपल आपके सामने लेता हूं, ये पावर पॉइंट वाला वीडियो जहां पर अभी मैं ऐसे करके बड़ी स्क्रीन है और साइड में बैठा हूं, उसी को अगर मैं और अपने आप को बड़ा दिखा दूं और पीछे मेरा, अ, ओबीएस की मदद से विंडो कैप्चर डिवाइस लगा दूं, तो ये ऐसा होगा कि मैं सस्ता सुंदर डिजिटल पेंटेप होगा। इस वीडियो को भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जिसमें क्या हुआ है बेसिकली हमने पीछे डिजिटल बोर्ड यूज नहीं किया है, हम सामने खड़े होकर ऐसे लिख रहे हैं और वो सारा का सारा पीछे चल रहा है। तो ऐसा विजुअलाइजेशन ऐसा होता है कि जैसे खुद ही एक डिजिटल पैनल बन गया है। तो ऐसा आप कर सकते हो। तो अगेन आपको कहूंगा कि आप वीडियो को स्टेप बाय स्टेप देखोगे ना तो आपको पूरा आइडिया मिल जाएगा, क्योंकि मैंने पिछले दो सालों में इस पे जितनी रिसर्च करी है, मुझे नहीं लगता शायद ही किसी ने इतना वर्कआउट किया होगा स्टूडियो डिफरेंट डिफरेंट टाइप के, क्योंकि आप मेरे यूट्यूब चैनल को देखेंगे आपको पूरा भरोसा होगा कि टीचर कम्युनिटी के लिए, नए यंग यूट्यूबर्स के लिए मेरे वीडियोस हमेशा यूजफुल होते हैं। तो अगर आपको इस वीडियो से थोड़ी भी वैल्यू मिलती है तो मेरे चैनल को Subscribe करिए, बेल आइकन को प्रेस करिए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। इसके अलावा अगर आप अपनी कोचिंग की डिजिटल मार्केटिंग हमसे करवाना चाहते हैं तो हमारी एक्सपर्ट टीम जो, जो 100% डेडिकेटेड है एजुकेशन इंस्टीट्यूट्स को ग्रो करने में, डिजिटल मार्केटिंग की मदद से हम आपको ग्रो जरूर करेंगे। तो हमारा नया वेंचर जो है सोशल बुल, वो आपको पूरा सपोर्ट करेगा। तो बस क्या करना है आपको, अगर आप हमको हमसे इंक्वायरी करना चाहते हैं, पूछना चाहते हैं, डिजिटल मार्केटिंग से रिलेटेड कोई डाउट आपके मन में आता है तो इस नंबर पर आप मुझे कॉल करिएगा, मैं आपसे ज़रूर बात करूंगा। Thank you so much for watching.